साथियों, प्राकृतिक आपदाओं पर किसी का जोर नहीं होता, लेकिन बीते वर्षों में भारत ने आपदा प्रभंधन की जो ताकत विक्सित की है, वो आज एक उधान बन रही है। प्राकृतिक आपदाओं से मुकाबला करने का एक बड़ा तरीका है प्रकृतिका सवरक्षन। आजकल मौनसून के समय में तो इस दिशा में हमारी जिम्मेतारी और भी बढ़ जाती हैं। इसलिए ही आदेश कैज्द रहीं जैसे अभिहानों के जरिये सामोहिक प्रयास कर रह पिछले महिने मन की बात में ही हमने जल सवरक्षन से जूड़े स्टार्टप्स की चर्चा की थी। इस बार भी मुझे चिठी लिखकर कई ऐसे लोगों के बारे में बताया गया है जो पानी की एक एक बुंद बचाने के लिए जी जान से लगे हैं। ऐसे ही एक साती है यू इंचायत के प्रधान है। आप भी जानते हैं कि बांदाव और बुंदेलखन छेत्र में पानी को लेकर कितनी कठिनाईया रही है। इस चनोती से पार पाने के लिए तुलसे राम जी ने गाउं के लोगों को साथ लेकर इलाके में 40 से ज्यादा तालाब बनवाए हैं। आज उनकी महनत का ही नतीजा है कि उनके गाउं में भूजल स्तर सुधर रहा है। ऐसे ही यूपी के हापूर जिले में लोगों ने मिलकर के एक बिलुप्त नदी को पुनरजी भी किया है। यहां काफी समय पहले नीम नाम की एक नदी हुआ करती थी। समय के साथ वो लेकिन स्थानिय स्मृतियां और जन कथाओं में उसे हमेशा याद किया जाता रहा। आखिरकर लोगों ने अपनी इस प्राकृतिक धरोहर को फिर से सज्यू करने की ठानी। लोगों के सामुहिक प्रयास से अमनीम नदी फिर से जिवन्त होने लगी है। नदी के उद्गम स्थल को अमृत सरोवर के तौर भी विक्सित किया जा रहा है। साथियों ये नदी, नहर, सरोवर ये केवल जलस्रोत ही नहीं होते हैं बलकि इन से जीवन के रंग और भावनाये भी जुड़ी होती हैं। ऐसा ही एक द्रश्य भी कुछी दिन पहले महराष्ट में देखने क को बिला। ये इलाका जादातर सुखे की चपेट में रहता है। पांच दसक के इंतजार के बाद यहां निलवंडे डेम की कैनाल का काम अब पुरा हो रहा है। कुछ दिन पहले टेस्टिंग के दौरान कैनाल में पानी शुड़ा गया था। इस दौरान जो तस्वीरें आ गाउं के लोग ऐसे जुम रहे थे जैसे होली दिवाली का त्योहार हो।